आप सभी का पाथ फाइंडर्स में Unacademy पे स्वागत है। पूरी दुनिया का इस समय जो फोकस एरिया है वो है मिडिल ईस्ट में। ईरान और इसराइल के बीच में गेम ऑफ चिकन्स चल रहा है, जहां पे अभी ईरान ने 180 से ज्यादा बैलिस्टिक मिसाइल्स इसराइल के ऊपर छोड़ दिया है और इसराइल जो है वो पूरे मूड में है रिटेलिएट करने को। कब करेगा रिटेलिएट, कितना बड़ा होगा रिटेलिएशन, दैट तो time will only say. But एक बात श्योर है कि मिडिल ईस्ट और वेस्ट एशिया एक बहुत बड़े जियोपॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहा है, which is not good for the entire region and also for the world in general. But आज का हमारा फोकस एरिया साउथ एशिया में, India के नेबरहुड कंट्रीज में, जहां के लीडर्स इज कंप्लीटली डांसिंग, वो डांस करते रहते हैं। जैसे आप देख लीजिए this particular leader Mohamed Muizzu. अब ये मोहम्मद Muizzu जो हमेशा से एंटी India फॉरेन पॉलिसी के बेसिस पे इलेक्शन जीत के आए, हमेशा से इन्होंने प्रो चाइनीज फॉरेन पॉलिसी को फॉलो किया है। इनके खुद के मिनिस्टर्स ने प्राइम मिनिस्टर मोदी के अगेंस्ट जहर उगला है। आज हालात बदल चुकी है, आज Muizzu एक कमजोर लीडर बन चुके हैं, आज Muizzu अपने इकोनॉमी को संभाल नहीं पा रहे हैं और प्रोबेबली लाइक श्रीलंका, मालदीव्स में भी एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट Muizzu के अगेंस्ट हो सकता है। और इन्हीं मजबूरियों के कॉन्टेक्स्ट में अब Muizzu जो हैं वो India आने के लिए डेस्परेट हैं और in fact this Sunday probably he is going to visit India. तो आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे कि Muizzu की फॉरेन पॉलिसी किस तरीके से एंटी India रही है और प्रो चाइनीज रही है, और रिसेंट टाइम्स में कैसे Muizzu जो है वो चाइना छोड़ के भारत की तरफ बढ़ रहे हैं, क्यों बढ़ रहे हैं और क्या भारत को इनकी help करनी चाहिए। इन सारे चीजों को आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोग बात करेंगे। एक चीज आपको जानना जरूरी है जब हम आगे मुद्दे पे आए, उसके पहले आपको यह जानना है कि India और मालदीव्स का रिलेशन कैसा रहा है। अगर India मालदीव्स के रिलेशन की बात करें तो ये India बांग्लादेश के रिलेशन से काफी सिमिलर है। जैसे बीएनपी पार्टी, खलीदा जिया वाली पार्टी जब बांग्लादेश में आती है तो India का रिलेशन खराब होता है, और जब से अवामी लीग की पार्टी थी, शेख हसीना वाली पार्टी, तो रिलेशन अच्छा था। वैसे ही मालदीव्स में भी है। 2013 से 18 के बीच में प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव्स की सरकार थी, जिसके लीडर थे अब्दुल्ला यमीन, और ये लोग हमेशा से pro China foreign policy follow किए हैं। लेकिन 2018 से 23 तक मोहम्मद सोले थे अलॉन्ग विथ नशीद, और मोहम्मद सोले जो थे वो मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रेसिडेंट थे और ये इलेक्शन जीत के आते हैं। और ये दोनों लीडर हमेशा से प्रो India फॉरेन पॉलिसी को फॉलो किए हैं। सो 18 से 23 के बीच में it was like a Awami League government, जिसकी वजह से India मालदीव्स का रिलेशन काफी अच्छा था।
2023 was a relatively unfortunate year for India because एक नई party with a relatively new person Mohamed Muizzu, although ये नए पर्सन नहीं है, ये मालदीव के कैपिटल माले के मेयर रह चुके हैं, बट रिलेटिवली वो एक नए फेस थे मालदीव के पॉलिटिक्स में। सो मोहम्मद Muizzu जिनकी पार्टी थी पीपल्स नेशनल कांग्रेस, वो जीत के आई और इनको सपोर्ट किसने किया? प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव्स, वो यही वाली पार्टी है जो 2013 से 18 के बीच में सरकार में थी। और इनफैक्ट जब मोहम्मद Muizzu चुन के आए तो क्या हुआ कि ये जो अब्दुल्ला यमीन थे जिनको सोलेह ने जेल में डाल दिया था in the backdrop of corruption charges against him, जैसे ही Muizzu पावर में आए तो जो अब्दुल्ला यमीन थे इनको जेल से हटाकर हाउस अरेस्ट में बता डाल दिया था। तो आप देख सकते हैं कैसे सिमिलर है इंडियन सब कॉन्टिनेंट की पॉलिटिक्स। जब अवामी लीग की शेख हसीना को भागना पड़ा तो खालिदा जिया को जेल से छोड़ दिया गया। तो this happens in this particular area too much. आगे बढ़ने के पहले फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि Unacademy आईएएस का चौथा ऑफलाइन ब्रांच पटना में स्टार्ट हो चुका है। न्यू दिल्ली के करोल बाग में हमारे इंग्लिश मीडियम के बैचेस चल रहे हैं। मुखर्जी नगर में हमारे हिंदी मीडियम के बैचेस थर्ड और ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर और Prayagraj में हमारे हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के ऑफलाइन बैचेस इन स्पेसिफिक डेट्स को स्टार्ट होने जा रहे हैं। फ्रेंड्स आपको पता है कि Unacademy आईएएस जो है वो कॉम्प्रिहेंसिव जीएस कोर्स के अलावा optional courses, CSAT course, essay writing course, comprehensive current affairs coverage, full length test series जैसे फैसिलिटीज को भी प्रोवाइड करती है। इन सारे इंफॉर्मेशन के लिए आपको हमारे ऑफलाइन ब्रांचेस पे विजिट करना होगा या नहीं तो आप हमारे Unacademy आईएएस के ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं जहां पे आपको ये सारे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किए जाएंगे। अब सीधा मुद्दे पे आते हैं। मोहम्मद Muizzu, मैंने पहले भी कहा कि हमेशा से एंटी India और प्रो चाइना फॉरेन पॉलिसी को फॉलो किया है इन्होंने। कैसे ये चीज दिखता है तो मोहम्मद Muizzu जो हैं वो चाइना विजिट करते हैं India आने के पहले। पहले के जितने भी मालदीव्स के प्रेसिडेंट चुन के आते थे वो हमेशा पहला विजिट India करते थे, but this person choose to visit China before visiting India. और जब वो चाइना विजिट किए तो इनफैक्ट उन्होंने रिलेशनशिप में एक नया एनर्जी डाला और शी जिनपिंग के साथ मिलके उन्होंने अपने बायलैटरल रिलेशनशिप को अपग्रेड किया to comprehensive strategic cooperative partnership, which is one of the highest level of partnership any two country can have. Chinese tourists को उन्होंने मालदीव ज्यादा विजिट करने को कहा। इनफैक्ट उन्होंने ये भी कहा कि चाइनीज टूरिस्ट्स इंडियन टूरिस्ट से ज्यादा होने चाहिए। वन चाइना प्रिंसिपल के ऊपर कमिटमेंट जाहिर की और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के प्रोजेक्ट्स को भी स्पॉन्सर किया। और इस पूरे समय जब ये pro Chinese foreign policy follow कर रहे थे, साथ ही साथ ये हमेशा से एंटी India कैंपेन को भी चला रहे थे। कैसे, ये देखिए आप, उन्होंने न्यू दिल्ली के जितने भी मिलिट्री प्रेजेंस हैं, जो कि बहुत ज्यादा नहीं था, 70-75 मिलिट्री प्रेजेंस थे हमारे, उनको उन्होंने कहा वापस ले जाओ। एनएसए का लेवल मीटिंग था मॉरिशस में, मालदीव्स नहीं पार्टिसिपेट किया। मालदीव्स के प्रेसिडेंट जो हमेशा पहला विजिट चुनाव के बाद India आते थे, ये पहले टर्की चले गए अपने इस्लामिक रिलेशन को बढ़ाने के लिए और उसके बाद India को परेशान करने के लिए चाइना चले गए। और इनफैक्ट ये एक कदम और जाते हैं और शी जिनपिंग के साथ जब ये खड़े थे चाइना के विजिट के दौरान, तो आप देखिए वो India को इनडायरेक्टली कितना बड़ा क्रिटिसिज्म करते हैं कि we may be small but won't be bullied. ये एक तरीके से कंप्लीटली एंटी India स्टेटमेंट था, जो सभी को पता था कि ये स्टेटमेंट प्राइमरली India को टारगेट कर रहा है कि India जो है वो मालदीव्स को बुली करता है। I don't know in which world he was living before making that statement, but he said that. तो ये क्लियर कट बताता है कि Muizzu जो है उनको कोई India से बहुत ज्यादा प्यार था नहीं, एंटी India कैंपेन उन्होंने चलाया, बट अब क्या है, अब वो रिकैलिब्रेट कर रहे हैं, अब वो वापस से बैक ट्रैक कर रहे हैं, यू टर्न ले रहे हैं। क्योंकि मोहम्मद Muizzu के साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम था इलेक्शन जीतना था। 2023 में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन था, 2024 में पार्लियामेंट्री इलेक्शन था। अब इलेक्शन खत्म हो चुके हैं, अब Muizzu को जमीनी हकीकत के बारे में पता चल रहा है कि भैया इकोनॉमी तो कोलैप्स हो चुकी है, एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट मेरे अगेंस्ट आ सकता है, just what happened in Sri Lanka. China से जो इनको मदद चाहिए वो मिल नहीं रहा है। तो आज Mohamed Muizzu is coming to the reality, और रियलिटी इनके लिए कुछ अच्छा नहीं है। इसीलिए आज ये अपने प्रोपोगंडा और रेटोरिक को खत्म करके प्रैग्मेटिकली India भारत के साथ रिलेशन को काफी तेज रेट से अब आगे बढ़ा रहे हैं। ये कैसे हमें दिखता है, ये रिकैलिब्रेशन हम कैसे देख सकते हैं? तो सबसे बड़ा शिफ्ट आया था जब Muizzu प्राइम मिनिस्टर मोदी के ओथ सेरेमनी में विजिट किए। कुछ दिन पहले अगस्त के महीने में एस जयशंकर मालदीव्स विजिट किए थे और Muizzu देखिए क्या कहते हैं, Muizzu India को closest ally कहते हैं, from anti India to closest ally. और साथ ही साथ Muizzu जो है वो India से मदद मांगते हैं डेप्ट में, कर्ज में, क्योंकि मालदीव्स के ऊपर कर्ज बहुत बड़ा है और इनफैक्ट India का भी कर्ज मालदीव्स के ऊपर है, तो उसमें उन्होंने मदद मांगा। मालदीव्स ने यह कहा कि पीस एंड स्टेबिलिटी को इंश्योर किया जाएगा इंडियन ओशियन में। एक तरीके से मालदीव्स ये कहना चाह रहा है कि चाइना के प्रेजेंस को हम उतना नहीं बढ़ाएंगे जिससे India को प्रॉब्लम हो। और चौथा सबसे इंपॉर्टेंट रिकैलिब्रेशन या मालदीव्स के प्रेसिडेंट Muizzu का चेंज होना स्टैंड, ये चौथे स्टेटमेंट से पॉइंट से क्लियर हो जाता है कि जब Muizzu से अमेरिका के एक कॉन्फ्रेंस में पूछा गया कि आप हमेशा से एंटी India एजेंडा फॉलो किए हो, तो Muizzu ने सरप्राइजिंगली देखिए क्या कहा कि we have never been against any one country at any point, it's not India out.
अब आप बताइए कि कैसे Muizzu जो हैं, he is making a mockery of himself. हमेशा से ये एंटी India रहे। इनफैक्ट चाइना जाके जब वो कह रहे कि डोंट बुली अस, और आज वो कह रहे हैं कि हम India आउट कभी थे ही नहीं, हमने एंटी India कभी कहा ही नहीं, ये मेरी सरकार की कभी भी फॉरेन पॉलिसी नहीं रही है India को प्रॉब्लम क्रिएट करना या एंटी India फॉरेन पॉलिसी। तो ये बताता है कि Muizzu जो है वो एक तरीके से he is dancing to the tunes which he himself had set. और इनफैक्ट अब तो Muizzu जो है वो India आने के लिए इतने डेस्परेट थे, पिछले एक महीने से वो कॉन्स्टेंटली India आने का प्रयास कर रहे थे। Finally he is going to visit on Sunday. Now क्या ऐसी मजबूरी हो गई है कि Muizzu को वापस से प्रॉब्लम आ रहा है? एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जो आईएमएफ की रिपोर्ट 2024 में भी एक्सपोज किया गया था कि मालदीव्स के ऊपर जो कर्ज है वो बहुत बढ़ गया है, खासकर जो फॉरेन डेप्ट है which is around four billion dollar, जो कि उनके फॉरेक्स रिजर्व से कई गुना ज्यादा है। और उस कर्ज में India का भी बहुत बड़ा कंपोनेंट है which is around 400 million dollar. और इसी कर्ज को रीस्ट्रक्चर करने की मदद Muizzu ने India से मांगा है। डिपेंडेंसी ऑन India, टूरिस्ट, आपको पता है कि मैक्सिमम टूरिस्ट जो मालदीव्स में आते हैं वो इंडियंस थे, बट रिसेंट टाइम्स में इंडियन टूरिस्ट जो मालदीव्स जा रहे हैं उसमें एक सिग्निफिकेंट डिक्लाइन आया है because of boycott Maldives campaign. और जो मालदीव्स है उसमें इन्फ्लेशन बहुत बढ़ा हुआ है, प्राइमरली बिकॉज कि मालदीव्स का जो India के ऊपर डिपेंडेंस है वो बहुत सोफिस्टिकेटेड गुड्स के ऊपर नहीं है, बट बहुत ऐसे गुड्स के ऊपर है जो बेसिक नेसेसिटीज हैं, such as rice, spices, fruits, vegetables, poultry, cement. तो because of all these turbulence in the relation, India का जो सप्लाई है मालदीव्स में वो कम था, जिसकी वजह से मालदीव्स में इन्फ्लेशन हैज स्काई रॉकेटेड। और डिसअपॉइंटमेंट ऑफ चाइना, कि चाइना की जो जो आप देख सकते हो ये कर्ज, इस 25% कर्ज मालदीव्स का चाइना के ऊपर है। और जब मालदीव्स ने मदद मांगा चाइना से कि मेरे कर्ज को आप रीस्ट्रक्चर कर दो, मैं प्रॉब्लम में हूं, तो चाइना ने मना कर दिया। सो ये आज बताता है कि बहुत सारे कंट्रीज India के नेबर में और अफ्रीकन कंट्रीज जिन्होंने चाइनीज ड्रीम के ऊपर भरोसा दिखलाया, वो आज उनको पता चल रहा है कि how Chinese dream was a myth. China किस तरीके से डेप्ट ट्रैप में सारे कंट्रीज को अपने इंटरेस्ट के लिए फुलफिल कर रहा है। आज इसीलिए पाकिस्तान में एंटी चाइना सेंटिमेंट है, नेपाल में एंटी चाइना सेंटिमेंट है, श्रीलंका में एंटी चाइना सेंटिमेंट है, मालदीव्स में एंटी चाइना सेंटिमेंट है। African countries are also trying to decouple from China's डेप्ट। तो चाइना का जो सपना दिखलाया चाइना ने, एक नया वर्ल्ड ऑर्डर, एक नया वे ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आज कंट्रीज का भरोसा चाइना पे कम हो रहा है। तो ये Muizzu का डांस है। इसीलिए Muizzu को अपने नेशनल इंटरेस्ट को, अपने फॉरेन पॉलिसी को नेशनल इंटरेस्ट के बेसिस पे सेट करना चाहिए था, ना कि अपने पॉलिटिकल कंपल्शन के बेसिस पे इस तरीके से भारत को प्रोवोक करना चाहिए था। बिकॉज आज भारत चाहे तो हेल्प करेगा, नहीं चाहे तो नहीं हेल्प करेगा। लेकिन अगर आप मिलके काम करते तो अभी तक आपके पास ये मजबूरी आती ही नहीं।
तो ये लेसन केवल मालदीव्स के लिए नहीं है, ये इनफैक्ट सारे नेबर्स के लिए। श्रीलंका में देखिए क्या हुआ, रिसेंट चुनाव हुआ, दिसंके चुन के आए जो प्रो मार्क्सिस्ट और प्रो चाइनीज पार्टी है, और वो कह रहा है कि अदानी ग्रुप को बंद कर देंगे। भाई अदानी का कितना इन्वेस्टमेंट है आपकी कंट्री में, आप अगेन अपने पॉलिटिक्स को चमकाने के लिए इस तरीके के नेशनल एंटी नेशनल इंटरेस्ट काम कर रहे हो। सिमिलरली बांग्लादेश में आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज है because of again anti India अपने मोहम्मद यूनुस कर रहे हैं। नेपाल केपी शर्मा ओली पावर में आए जो कि हमेशा से एंटी India रहे हैं, इन्होंने यही पर्सन थे जो काला पानी का बॉर्डर डिस्प्यूट चालू किया India के साथ। और पाकिस्तान, पाकिस्तान के लिए तो India वो पहला प्यार है जिसको वो कभी भूल नहीं सकता है। तो पाकिस्तान नेशनल इंटरेस्ट को फॉलो फुलफिल नहीं करता, उसका एक ही इंटरेस्ट है वो है एंटी India. तो इसलिए देखिए यूनाइटेड नेशन में जाके कुछ अच्छी बात तो करता नहीं है, India के बारे में बात करता है, India के एग्रेशन के बारे में बात करता है। इनफैक्ट ये जो भाई साहब हैं इन्होंने पैलेस्टीन और जम्मू एंड कश्मीर को कंपेयर कर दिया। और अभी इन्होंने क्या किया है, जाकिर नायक जो एक कंट्रोवर्शियल स्पीकर है, इनका रेड कारपेट विजिट किया है इन्होंने। सो दैट शोज कि पाकिस्तान जो है it is a failed state and it is never, it will never ever rise again. Because first of all उनको समझ में आना चाहिए कि उनका देश का इंटरेस्ट है क्या, उनको India के बियॉन्ड मूव करना होगा। तो ये सारे कंट्रीज जो India के नेबरहुड में हैं इनको भारत के साथ मिलकर काम करना चाहिए, एंटी India स्टैंड ना ले, बिकॉज प्रॉब्लम इन्हीं को है। India को कोई फर्क नहीं पड़ता है because India is the world's fastest major growing economy. आपको अपना चिंता करना चाहिए, इसलिए आपको अगर अपना नेशनल इंटरेस्ट फुलफिल करना है तो आप भारत के साथ मिलकर ही काम कर सकते हो। बिकॉज एक बात इन सारे कंट्रीज को पता रहना चाहिए कि Geography इज अ रियलिटी। आपके छोटे मोटे चैलेंजेस हो सकते हैं, बट हाउ क्या ऐसा हो सकता है कि आप भारत से सेपरेट हो जाओ? नहीं, this is always been an Indian subcontinent. इसलिए साउथ एशिया के जितने भी के कंट्रीज हैं जो पहले एक थे, इंडियन सबकॉन्टिनेंट थे, उनको ये पता रहना चाहिए कि we all are tied together in single garment of destiny. हम लोग सबका किस्मत एक ही है और इस किस्मत को बनाने के लिए आपको भारत के साथ मिलकर काम करना होगा। अब आपको इस एनालिसिस के बाद आपका क्या व्यू है, क्या India को Muizzu का सपोर्ट करना चाहिए और क्या India को कितना सपोर्ट करना चाहिए और किस तरीके से ये सारे कंट्रीज को भारत के साथ मिलकर काम करना चाहिए और साउथ एशिया कैसे अच्छे से काम कर सकते हैं सच एज यूरोप यूनियन, ये कैसे हम कर सकते हैं, आपका क्या व्यूज है आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करेंगे और see you again the next video. Till then good bye, take care and I hope that your studies are going good. Thank you.